तो मैं रिसेंटली स्पेसपोर्ट Sriharikota गया था ISRO का लाइव लॉन्च देखने। इस वीडियो के दो पार्ट्स होंगे, एक होगा S22 Ultra से लिया हुआ शॉट और उसका कंपैरिजन ISRO के कैमरा से, और सेकेंडली वो जो एरिया है जहां पब्लिक बैठ के Rocket Launch देख सकती है उसका एक ब्रीफ टूर दूंगा। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले एक क्लियर डिस्क्लेमर, ये वीडियो Samsung ने नहीं स्पॉन्सर किया है बट काश किया होता। तो ये है मेरा कैमरा का डिस्प्ले। अब आप में से कुछ लोग बोलोगे जीएस ये आप स्क्रीन क्यों रिकॉर्ड कर रहे हो डायरेक्ट वीडियो के नहीं, क्योंकि वीडियो मोड में आप बस ट्वेंटी एक्स तक जा सकते हो। मैं फोर के करके ट्वेंटी एक्स करके फिर क्रॉप कर सकता था, बट वहां भाई मैं बहुत नर्वस था, मुझे कुछ सूझ नहीं रहा था। कैमरा मोड में आप हंड्रेड एक्स तक जा सकते हो, एटी एक्स सेवेंटी एक्स तक यूजेबल है। ये जो मैं चीज के ऊपर Zoom कर रहा हूँ वो है second launch pad. Second launch pad easily identifiable है, उसके बड़े चार लाइटनिंग टावर्स है लाइटनिंग प्रोटेक्शन के लिए रॉकेट के। बीच में पैड है, उसके ऊपर येलो क्रेन है, रॉकेट उस पैड पे बैठता है, तो काफी इजीली आइडेंटिफाई आइडेंटिफाइबल है दूर से। फॉर अगर आपको रेफरेंस दिखाऊं, ये जो भुवन है उसके ऊपर, उसके ऊपर आप देख सकते हो कि हम करीब छह किलोमीटर दूर है पैड से। तो आप ये जो Zoom का शॉट दिख रहे हो वो छह किलोमीटर अंदर Zoom कर रहा है, जो काफी खूबसूरत है, मतलब अगर आप सोचो। आप में से कुछ लोग ये भी नोटिस करोगे कि एक पॉइंट पे आके वो बहुत ब्लर दिखता है और सडनली क्लियर होता है। वो इसलिए क्योंकि अगर आप इस फोन का लेआउट देखो कैमरा का, तो वो zero point six x wide angle, one x जो अपना नॉर्मल वाइड एंगल है, फिर थ्री एक्स और टेन एक्स पेरिस्कोप जो हॉरिजॉन्टल लेंस है वैसा है। तो थ्री एक्स से नाइन पॉइंट नाइन एक्स तक थ्री एक्स वाला सेंसर ही हैंडल करता है, तो इसलिए वो डिजिटल Zoom होता है वहां पे, और फिर टेन एक्स पे वापस शार्प हो जाता है। इस केस में आप याद रखो Zoom फॉग से भी इंपैक्ट होता है, मतलब एटमॉस्फेरिक कंडीशन से। तो छह किलोमीटर दूर है, आप तो इमेजिन कर सकते हो काफी सारे एटमॉस्फेरिक आर्टिफैक्ट्स आ जाते हैं। अभी मैं ये वीडियो प्ले करता हूँ, पर एक गलती हो गई मेरे से, अगेन नर्वसनेस में मैंने स्क्रीन रिकॉर्ड करते वक्त माइक वाला ऑप्शन नहीं लिया, तो मैं ISRO का सिंक कर दूंगा audio.
Lift off normal.
P1 tracking.
Here we have a majestic liftoff, 640 tons of powerhouse searing through the sky.
R2 tracking. P3 tracking. P4 tracking.
A magnificent sight indeed.
P2 tracking.
जी हाँ, सफलतापूर्ण उत्थापन LVM3-M3 प्रमोचन यान का। आकाश में गर्जना करता हुआ यह सबसे भारी रॉकेट है ISRO का।
First stage performance normal.
Here from the Mission Control Center, we can feel the vibrations of the launch.
दोनों S200 बूस्टर्स सामान्य निष्पादन करते हुए और यान अपनी उद्दिष्ट कक्षा की ओर।
Generating a peak thrust of 5,952 kilonewtons in vacuum with the two S200 motors thrusting
SHAR 1 is in main auto. SHAR 2 main auto.
Plus one minute.
currently.
S200 मोटर जो कि ठोस नोदक पर आधारित चरण है।
तो अभी मुझे पता है दो तरह के लोग होंगे, एक जो बहुत शॉक्ड होंगे कि फोन से ये फुटेज आया और दूसरा जो बहुत डिसअपॉइंटेड होंगे कि क्या ही फुटेज आया। मुझे आप पर्सनली पूछो तो मैं काफी इंप्रेस्ड हूँ क्योंकि ये फोन मेरे पॉकेट में होता है। मैंने पॉकेट से निकाला और सिंपली Zoom स्लाइडर मार के Zoom कर दिया डिसेंट शॉट के लिए, जो काफी इंक्रेडिबल है मेरे लिए। तो एक और चीज आप नोटिस करोगे, ये फुटेज में बारीक चीजें भी दिखती है, जैसे एंड एंड में आप देखो एक पफ ऑफ स्मोक आ रहा है, वो दूसरों की स्ट्रीम्स में विजिबल है। ये क्या है पता नहीं फिलहाल, बट स्पेकुलेशन ये है कि क्या अगर आप GSLV Mark 3 का कॉन्फ़िगरेशन देखो तो बीच में जो स्टेज है, कोर स्टेज, उसे एल वन टेन कहते हैं, मतलब liquid stage with one ten tons of propellant. उसके ऊपर दो विकास इंजन है, पर ये दो विकास इंजन ग्राउंड पे चालू नहीं होते, हवा में जाके चालू होते हैं, पर वो करीब दो मिनट बाद, और ये आपको जो पफ ऑफ स्मोक दिखा वो वन मिनट के आसपास था। तो कुछ भी हो सकता है, ये, ये कोई वेपर कॉन भी हो सकता है, क्लाउड्स भी हो सकता है, हमें नहीं पता। बट इंटरेस्टिंग ये है कि फोन से ये डिटेल्स मेकआउट कर पाए हम। और अगर आपको सच बोलूं तो इस वीडियो का एक्चुअली ओरिजिनल टाइटल होने वाला था I shot ISRO launch better than ISRO, but guess what, इस लॉन्च के लिए या फ्यूचर लॉन्चेस के लिए भी ISRO ने अपने कैमरा के अपग्रेड किए, ऐसा देख के तो लग रहा है। और ये फुटेज देखो भाई, my God, अगर ये फुटेज देख के आपको मतलब नशा नहीं चढ़ रहा, भाई नहीं हो रहे हो, तो शायद आप में कुछ कमी है। क्या फुटेज है। आप ये जो वाटर पंप्स आते हैं noise suppression system launch pad को प्रोटेक्ट करने के लिए, जैसे ही रॉकेट उड़ता है वो तक एकदम क्रिस्प टेन एटी पी में देख सकते हो। क्या खूबसूरत फुटेज है। और भाई साहब ये ट्रैकिंग, ये ट्रैकिंग मतलब तो एकदम लॉक हो गया है रॉकेट को। आपने मेरा ट्रैकिंग देखा ही होगा, मैं Zoom आउट कर रहा हूँ, ढूंढ रहा हूँ रॉकेट को, फिर वापस ऊपर, फिर वापस zoom in zoom out. Tracking बहुत डिफिकल्ट है भाई अगर आप हाथ से कर रहे हो तो। ISRO के प्रॉब्ली कोई बड़े मशीन्स होंगे जिसके ऊपर ये टेलीस्कोप माउंट होगा और ये डेफिनेटली ऑटो ट्रैक होगा। इतना प्रिसीजन मैनुअल ट्रैक में मुझे नहीं लगता है, बट I hope अगर ISRO की कैमरा टीम ये वीडियो देख रही है तो I hope आप फ्यूचर में कभी एक डिटेल्ड नर्डी वीडियो बनाओ जिसमें आप कवर करो आपका कैमरा hardware कैसे ऑपरेट होता है, कैसे काम करता है वगैरह। You know, हम इतने सालों से कोसते हैं ISRO को कि कैमरा क्वालिटी अच्छी नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। अब अपग्रेड्स दिखने लगे हैं तो अप्रिशिएट भी करना चाहिए। ये एफर्ट लाइकली सीबीपीओ करके ग्रुप है ISRO, मतलब डिपार्टमेंट ISRO के अंदर, capacity building and public outreach office. ये पीआर और आउटरीच ये सब में निकलता है, पहले इसका सेपरेट हुआ करता तो एमपीआर करके वो सब में नहीं जाता है। तो सीबीपीओ में काफी केपेबल लोग हैं। ISRO का मर्ज प्रोग्राम वगैरह जो स्टार्ट किया था वो सीबीपीओ ने किया था, तो thank you आपको। बट uh, एक याद रखना, कभी भी किसी को चने के झाड़ पे नहीं चढ़ना। ये अच्छा है बट ये परफेक्ट नहीं है। होपफुली गगनयान आने से पहले हमें फोर के ब्रॉडकास्ट दिखने लगे और ये जो ड्रोन्स के साथ बीच बीच में एक्सपेरिमेंट करते हैं लाइव स्ट्रीम में वो मेन स्ट्रीम हो और लॉन्च, लॉन्च होते होते हमें एक ड्रोन शॉट मिले। प्लस ऑन बोर्ड कैमरास जो है रॉकेट के ऊपर उसको at least H D to full H D में अपग्रेड किया जाए अच्छे कलर गैमेट के साथ। इन्होंने ऑन बोर्ड कैमरास का रिलीज किया, आप देख सकते हो ये काफी स्मूथ था फुटेज, इनिशियली बहुत जटरी था पर एंड में काफी बहुत बहुत स्मूथ फुटेज था, बट इसके कलर्स और इसका कॉन्ट्रास्ट ब्राइटनेस ये सब मेस्ड अप है। तो हाँ, तारीफ करो कॉशन के साथ, तो अच्छा है। Thank you to CBP और जो भी टीम इसके ऊपर काम की। और मैं अपने फोन के साथ भी खुश हूँ, सच बोलूँ तो।
आई मीन इतना सा है वो फ़ोन पॉकेट में जाता है और मैं इतने अच्छे प्रोफेशनल सेमी सेमी नहीं मिड सेमी से भी कम वाला प्रोफेशनल Rocket Launch फुटेज ले पाता हूँ, जो काफ़ी अच्छा है। इनफैक्ट आप अगर पिछले एक साल से जो भी मेरे चैनल के ऊपर जो रियल वीडियोस देख रहे हो, जैसे एस्ट्रोनॉट सूट का वगैरह दिखाया था, वो सब इस फोन से आया था, तो काफ़ी कूल। मैं बहुत बड़ा टेक्नोड टेक्नोड हूँ भाई, बहुत बहुत बड़ा। अभी पार्ट टू पे आते हैं। एक्सपीरियंस कैसा था? काफ़ी खूबसूरत था और डिसअपॉइंटिंग भी एकदम साथ में। आपको पता ही होगा, Twitter पे आप फॉलो करते हो तो मैं गया था आकाश यानी अपने पावर ट्रेन भाई जो है, आप तो जानते ही होंगे, इंफ्रा चैनल है, उनके साथ गया था ये देखने के लिए। स्टेडियम बहुत बहुत बड़ा है, बहुत अच्छा फैसिलिटी है, खाने को पीने को सब अरेंजमेंट्स किए उन्हें, टॉयलेट्स वगैरह बहुत क्लीन है। दस हज़ार से भी ज़्यादा लोग यहाँ पे वो हैंडल कर सकते हैं। राइट साइड में स्टेडियम के मत जाना, वो बहुत ठीक ठाक नहीं है लोकेशन अगर आप GSLV Launch देख रहे हो, क्योंकि GSLV सेकंड लॉन्च पैड से होता है। बीच में से आप सेकंड लॉन्च पैड बराबर देख सकते हो जहाँ से मैंने फुटेज रिकॉर्ड किया है। पर अगर आप लेफ्ट साइड में जाओगे वीएबी के, लेफ्ट साइड में जाओगे स्टेडियम के, तो आपको जो वीएबी है, वीएबी मतलब व्हीकल असेंबली बिल्डिंग, यानी जिसके अंदर रॉकेट के ऊपर पार्ट के ऊपर पार्ट लगा के असेंबल करते हैं, वो दोनों वीएबीज दिखेंगे। मतलब फर्स्ट वीएबी, वीएबी और एसवीएबी मतलब सेकंड वीएबी, दोनों दिखते हैं। और वो इतने बड़े बिल्डिंग्स है भाई, मतलब चार पांच किलोमीटर दूर से इतने बड़े लगते हैं, रियल में कितने बड़े होंगे वो। डिसअपॉइंटिंग बात क्या थी? डिसअपॉइंटिंग बात यह है कि ये Rocket Launch का जो एड्रेनलिन रश है ना, वो बैरली 10 से 20 सेकंड होता है। वो ऐसे रॉकेट आता है, ऊपर जाता है एंड खत्म। और वियर्ड चीज ये है ना आ, कि अजीब लगता है, GSLV Mk3 इतना बड़ा रॉकेट है, इतने बड़े मतलब सो कितने सारे हंड्रेड्स ऑफ टन्स को ऐसा ऊपर जाते हुए देखना वो अनरियल लगता है, वो फीलिंग डाइजेस्ट नहीं हो पाती स्टार्टिंग में। प्लस एक चीज कैमरा में दिखती है, उसका फ्लेम रियल में ना उसका फ्लेम बहुत ब्राइट येलो है, पर वो दिखता नहीं है कैमरा के ऊपर। और हम लकी है कि ये सॉलिड रॉकेट्स इस्तेमाल कर रहा है, इसलिए हमें ये स्मोक की वजह से वो ट्रेल दिखती है। अगर ये लिक्विड फुल्ली होता तो इनिशियली थोड़ा दिखता, बाद में फिर गायब ही हो जाता स्काई में। बहुत फास्ट उड़ता है ये रॉकेट। देखो हमने ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड आइटनरी नहीं की, हमने चेन्नई में रहा, चेन्नई में कार रेंट किया और सुबह चेन्नई से Sriharikota जो करीब 100 किलोमीटर ऊपर है नॉर्थ, वहां पे आए। चार बजे निकले हम लोग, सात बजे तक पहुंचे, जल्दी पहुंचे ताकि हमें अच्छी सीट भी मिले। और वही था, पब्लिक ट्रांसपोर्ट के ऑप्शन से आप गूगल कर सकते हो, आपको मिल जाएगा। तो बस यही था ज्ञान की गरीब सबसे बड़ी। जय हिंद, जय Bharat. Special thanks to Manoharan, Sandeep, Kartika Dewal, Vutla Chaitanya, Jayam Sharma, Rohit Suvarna, Chaitanya, Narayan Prasad, Pradeep Mohandas, Akash Patel, Tanmay Deshpande, Nishan Kumar, Vishal Barot, hydrating, Krupal Patel, Chris Nair, Nishan Prajapati, Shaunak Perni, Nisarg Mankad और मिनाल भोसले।